नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में, जो कि हम Social Science के टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आए हैं। Social Science में आज हम बात करेंगे भूगोल के विद्यार्थियों के लिए, और आज के लिए हम आप सभी के लिए एक बहुत ही रोचक विषय लेकर आए हैं। हमारा विषय है Agriculture पार्ट सेकंड, यानी कि कृषि भाग दो। भाग एक पर हम पहले भी बात कर चुके हैं, अगर आप उसे दोबारा देखना चाहते हैं तो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल्स। आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं ई विद्या चैनल नंबर दस पर, और इसके साथ हम, हमारे यूट्यूब चैनल पर जो है N C E R T P M E Vidya class number ten पर। और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत उन सभी माध्यमों पर। और कृषि, जैसा कि आप सभी को पता है बच्चों कि हम, हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है और हम कृषि में बहुत अच्छी उन्नति कर रहे हैं। और क्या-क्या इसके घटक और फैक्टर्स हो सकते हैं, क्या-क्या जलवायु परिवर्तन और जलवायु क्लाइमेट कंडीशंस इसमें इफ़ेक्ट डालती हैं, कौन सी हमारी मेजर क्रॉप्स हैं, इन सभी बातों को लेकर आए हैं हम आज के इस सत्र में और आपको विस्तार से जानकारी देंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए आप सभी का परिचय करवाते हैं। आप हैं डॉक्टर बीरबल लोनीवाल सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्ते।
और सर के बारे में आप सभी को हम बता दें कि सर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं department of education in social science N I N C E R T New Delhi में। और कोई भी प्रश्न आपके मन में आ रहा हो, कुछ जानकारी हो या जिज्ञासा हो आप सभी के मन में, तो आप अपनी सभी बातें हम तक पहुंचा सकते हैं फ़ोन कॉल के माध्यम से। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल के ज़रिए भी हम अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं यानी कि N C E R T P M E Vidya class number दस पर हैं, तो वहाँ पर लाइव चैट बॉक्स में जाकर अपना कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। तो हमें इंतज़ार रहेगा आप सभी के प्रश्नों का, आप सभी के पार्टिसिपेशंस का। तो आप ज़रूर अपनी बातें हम तक साझा करें, हमें बताएं, और हम सर के पास जाना चाहेंगे और हम सर से जानना चाहेंगे। सर, जैसे हमने बताया कि हम बात करने वाले हैं कृषि पर, जो बहुत ज़रूरी है हम यदि हम अपने देश की बात करें।
जी।
पर हम इस पे आप पहले भी एक सेशन ले चुके हैं, ये भाग दो है, तो हम आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि जो भाग एक है उसका संक्षेप में हम बातें जान करके फिर इस सत्र को शुरू करना चाहेंगे सर।
जी। जी।
जी।
जी, देखिए आपका जो कक्षा टेन का जो फोर्थ चैप्टर है Agriculture, कृषि। कृषि जो है भारत में कृषि का क्या इम्पोर्टेंस है? पहली चीज़ कि भारत में जो है कृषि प्रधान देश है और यहाँ की टू बाई थ्री जो पॉपुलेशन है वो कृषि पर निर्भर है। तो दूसरा यहाँ पर जो एक बड़ी संख्या में जो पॉपुलेशन है उसके लिए जो खाद्यान्न है वो हमें कृषि से ही मिलती हैं। साथ ही जो दूसरी जो हम एक्सपोर्ट करके इससे मनी अर्निंग्स हमारे होती हैं। दूसरा एक ये है कि भाई ये जो रॉ मटेरियल है, जो इंडस्ट्रीज है हमारी, उनके लिए जो रॉ मटेरियल है वो हमें Agriculture से ही मिलता है। तो भारत के लिए Agriculture जो सब्जेक्ट है या विषय है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पिछले सत, पिछला जो पार्ट वन था उसमें हम लोगों ने देखा कि पार्ट वन में हमने कृषि के जो टाइप्स हैं, इंटेंसिव प्रिमिटिव सब्सिस्टेंस Agriculture, जिसको गहन निर्वाह कृषि, आदिम जीवन निर्वाह कृषि, और इंटेंसिव सब्सिस्टेंस Agriculture, गहन निर्वाह कृषि, और तीसरी कमर्शियल फार्मिंग हमने पिछले जो पार्ट वन है उसमें देखा था। साथ ही कौन-कौन सी जो Agriculture है उनको किस एरिया में किस नाम से जानी जाती है इसके बारे में हमने पिछली बार देखा। साथ ही जो Agriculture का जो पैटर्न है, कौन-कौन सी क्रॉप है उनका पैटर्न, यानी कि रबी और खरीफ, इस तरह का जो पैटर्न है और जायद, तो इनका हमने पिछले पार्ट वन में देख चुके हैं। आज हम लोग यहाँ पर जो है जो कृषि का है जो सेकंड पार्ट है उसमें जो मेजर क्रॉप्स हैं उनके बारे में देखेंगे। जी
जी, तो मेजर क्रॉप्स के बारे में जानकारी दी जाएगी आपको आज के इस सत्र में। और सर, हम सत्र की शुरुआत में आपसे जानना चाहेंगे कि भारत में कृषि का क्या महत्व है सर?
जी जी, भारत में जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो भारत है उसमें जो कृषि है वो एक भारत कृषि प्रधान देश है और बहुत सी जो पॉपुलेशन है हमारे देश का टू बाई थ्री के लगभग जो है उनको जो एम्प्लॉयमेंट है, जो उनको जो रोज़गार है वो एक तरह से कृषि से ही मिलता है।
जी।
कृषि एक प्राथमिक क्रिया है और इससे जो उत्पादन होता है वो हमारे जो इंडस्ट्रीज हैं उसमें एक रॉ मटेरियल के रूप में है। खाद्यान्न हमारे जो फूड क्रॉप्स हैं वो हम डायरेक्ट हम यूज करते हैं और साथ ही हम एक्सपोर्ट करके उससे भी हम लोगों को अर्निंग्स मिलती हैं। तो भारत के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
हम्म सर, अगर हम बात करें और ये जानना चाहें कि भारत में अगर हम उगाई जाने वाली खाद्य और अखाद्य यानी कि नॉन फूड फसलों की बात करें तो वो कौन-कौन सी ऐसी फसलें हैं, आप इस विस्तार से हमारे सभी बच्चों तक और दर्शकों को बताएँ सर।
जी, जो क्रॉप्स हैं भारत में, जो क्रॉप्स हैं उसमें हम लोग दो तरीके से उनको डिवाइड कर सकते हैं। पहली है खाद्य फसलें और एक दूसरी आती है अखाद्य फसलें हैं, जो फूड क्रॉप हैं, और एक दूसरी है नॉन फूड क्रॉप। तो फूड क्रॉप में जो है पहली ग्रेन्स जो आती हैं, जैसे गेहूं है, वीट है, राइस है, या मेज है, रागी है, बाजरा है, या जो दालें हैं जिनको, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये खाद्य फसलों में आती हैं। और दूसरी जो है जैसे नॉन फूड क्रॉप्स आती हैं उसमें दूसरी जो है उसमें जैसे कॉटन है या जूट है, इस तरह की जो क्रॉप है वो नॉन फूड क्रॉप्स में आती हैं।
हम्म।
रबड़ है। जी
जी, तो ये तो बात हुई खाद्य और नॉन फूड क्रॉप्स की, यानी कि खाद्य फसलों की। तो जो खाद्य है उसे हम खाते हैं और जो नॉन फूड है जिस जो कमर्शियली भी जिसका इस्तेमाल किया जाता है वो सारी फसलें रहीं।
जी इस्तेमाल किया जाता
यहाँ पर सर हम इस चर्चा को और आगे ले जाना चाहेंगे और हम आपसे जानना चाहेंगे कि हम अगर विभिन्न फसलों की बात करें तो उनके लिए क्लाइमेट कंडीशंस और भौगोलिक स्थिति जो है अलग-अलग होती हैं, तो ये क्यों क्लाइमेट कंडीशंस और दिशाएं आवश्यक होती हैं और भारत के कौन से राज्य इन फसलों के बड़े उत्पादक हैं, ये भी हम आपसे जानना चाहेंगे सर।
है। जी जी, इस चैप्टर में जो हम लोग देखने वाले हैं कि भाई जो खाद्य फसलें हैं उनमें एक एक करके जो है उनमें उसका जो क्लाइमेटिक कंडीशन या ज्योग्राफिकल जो कंडीशंस है वो क्या-क्या होनी चाहिए, कौन सा स्टेट्स हैं, कौन सा एरिया है जो हमारे देश में इस तरह का जो है इनका एक लार्जेस्ट प्रोडक्शन जो होता है उसके बारे में एक एक क्रॉप के बारे में हम लोग देखते हैं।
जी।
देखिए, पहली जो क्रॉप है, मेजर क्रॉप में जो पहली जो फूड क्रॉप है उसमें राइस है। देश के सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा जो यूज किए जाने वाली जो क्रॉप है उसको हम राइस है, स्टेपल फूड क्रॉप है। और इंडिया जो है जो चावल के मामले में है वर्ल्ड का चाइना के बाद में सेकंड लार्जेस्ट प्रोडक्शन वाला कंट्री है। तो भारत दूसरा, चीन के बाद में दूसरा सबसे बड़ा प्रोडक्शन भारत में होता है।
हम्म।
चावल है, चावल जो है वो एक खरीफ की फसल है, यानी कि खरीफ की फसल हमने पिछले सत्र में देखा था कि खरीफ की जो फसल है वो एक तरह से बारिश के मौसम में अभी जैसे जून जुलाई में स्टार्ट होती है और सितंबर तक का जो टाइम चलता है वो उस समय जो है खरीफ जो है खरीफ की क्रॉप पैदा होती है। तो यहाँ खरीफ की जो क्रॉप है, चावल एक खरीफ की क्रॉप है और इसके लिए क्या-क्या क्लाइमेटिक कंडीशन होनी चाहिए और हमारे देश में कौन-कौन से स्टेट हैं जो इसके लार्जेस्ट प्रोडक्शन वहाँ पर होता है। तो पहले देखिए इसमें जो सबसे जो इम्पोर्टेंट है टेम्परेचर जो है इसके लिए नियर अबाउट 25 डिग्री सेंटीग्रेड के से ऊपर होना चाहिए, यानी कि तापमान 25 डिग्री से ऊपर होना चाहिए।
हम्म।
और यहाँ पर जो इसकी बारिश या जो रेनफॉल है वो मोर देन 100 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो 100 सेंटीमीटर से ऊपर अगर बारिश हो रही है और तापमान जो है 25 डिग्री से ऊपर है तो उस क्लाइमेटिक कंडीशन में चावल बहुत अच्छे से पैदा होता है। हमारे देश में जो है चावल के कुछ बड़े प्रोडक्शन वाला एरिया है और कुछ माइनर एरिया है। तो देखिए इस मैप के माध्यम से अगर आप देखेंगे तो मैप में जो थोड़ा सा ईस्टर्न पार्ट है, इंडिया का जो ईस्टर्न पार्ट है, जैसे बंगाल, बिहार, ये ईस्टर्न यूपी वाला जो एरिया है, या कोस्टल एरिया है जो नीचे की तरफ कोस्टल एरिया है जिसमें उड़ीसा है या आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु वाला एरिया है, ये तो हमारे देश के बड़े यानी कि मेजर एरियाज़ में है। हमारे देश का जो वेस्ट बंगाल है हमारे देश में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन करता है। उसके अलावा जो है कुछ माइनर्स या जहाँ पर एक तरह से सिंचाई के माध्यम से, जहाँ बारिश इतनी नहीं होती है लेकिन सिंचाई के माध्यम से वहाँ पर हमारे यहाँ पर चावल पैदा होता है, तो उसमें जैसे पंजाब है, हरियाणा है या नॉर्दर्न राजस्थान वाला जो एरिया है या वेस्टर्न यूपी है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है, वहाँ पर भी इसको चावल को सिंचाई के माध्यम से उत्पादन लिया जाता है यहाँ पर। चावल की जो है कई बार एक से ज़्यादा किस्में भी पैदा की जाती हैं, क्योंकि चावल के लिए जो साउथ में जो तापमान है, जैसे रबी, ये एक तरह से खरीफ की क्रॉप है, लेकिन कई बार इसको रबी के टाइम में भी तापमान साउथ में थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, उसलिए वहाँ पर एक से ज़्यादा क्रॉप भी चावल की ली जाती है। तो चावल का सबसे इम्पोर्टेंट इसमें एक चीज़ है कि तापमान 25 डिग्री से ऊपर होना चाहिए। जो वार्षिक जो इसकी एनुअल रेनफॉल है वो नियर अबाउट 100 सेंटीमीटर से होनी चाहिए। और इसके जो उत्पादक क्षेत्र है हमारे देश में जो उत्पादन है उसमें वेस्ट बंगाल है, उड़ीसा, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और जो तमिलनाडु वाला एरिया, कोस्टल एरिया, वहाँ पर इसके मेजर एरियाज हैं। दूसरी जो क्रॉप आती है, जो फूड क्रॉप है, वो आती है वीट, जिसको गेहूँ बोलते हैं। गेहूँ है वो हमारे देश में सेकंड जो लार्जेस्ट लोगों द्वारा यूज़ किए जाने वाली क्रॉप है, यानी कि चावल एक नंबर पे लोग जो खाते हैं वो सबसे ज़्यादा चावल हमारे देश में यूज़ होता है। और जो दूसरी क्रॉप है वो है गेहूँ है। गेहूँ है जनरली जो नॉर्दर्न इंडिया है, नॉर्दर्न इंडिया में ज़्यादातर गेहूँ यूज किया जाता है। इसका जो सबसे बड़ा जो उत्पादन है, जैसे मैप में हम लोग पहले इसकी क्लाइमेटिक कंडीशन देख लेते हैं। पहले जिसकी जो क्लाइमेटिक कंडीशन है ये एक रबी की क्रॉप है, यानी कि सर्दी के दिनों में जो अक्टूबर नवंबर के आसपास स्टार्ट होकर के जो फरवरी तक का जो टाइम रहता है उस समय जो है ये क्रॉप उगाई जाती है। इसके लिए जो तापमान है वो नियर अबाउट 15 से 20 डिग्री के सेंटीग्रेड के आसपास जो है आवश्यक रहता है। इसमें जो वार्षिक जो वर्षा है या जिसको हम रेनफॉल बोलते हैं वो यहाँ पर 50 से पिचहत्तर सेंटीमीटर, 50 टू 75 सेंटीमीटर जो एनुअल रेनफॉल है वो गेहूं के लिए आवश्यक होती है। और हमारे देश में जो इसके बड़े उत्पादक हैं उसमें वेस्ट सबसे बड़ा उत्पादक हमारे देश में जो है, जैसे चावल का मैंने बताया कि वेस्ट बंगाल सबसे बड़ा उत्पादक है, तो यहाँ पर गेहूँ की बात करें तो उत्तर प्रदेश है हमारे देश का सबसे बड़ा उत्पादक है, गेहूँ का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है। इसके अलावा जो पंजाब है, हरियाणा है, नॉर्दर्न राजस्थान है या मध्य प्रदेश है, ये इसके अदर जो हैं बड़े उत्पादक हैं। इसको दो दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं यहाँ पर। एक तो गंगा सतलज का जो एरिया है वो हमारे देश में एक बड़ा उत्पादन वाला एरिया है। गंगा और सतलज जो रिवर हैं उनका जो बेसिन है उसमें उत्पादन होता है। दूसरा एक साउथ की जो रिवर वाला एरिया है साउथ का, वहाँ पर भी ये इसका उत्पादन ब्लैक सॉइल वाला रीजन है, उसमें दक्कन ट्रेप, वहाँ पर भी इसका सेकंड जो एरिया है वो है। यहाँ पर जो चाम ये गेहूँ है, गेहूँ का संबंध में हमने दो चीज़ें देखी कि एक तो यहाँ पर जो है एक रबी की क्रॉप है और इसका जो जब पक के तैयार होती है तो उसमें एकदम साफ मौसम होना चाहिए। इसके लिए साफ मौसम भी बहुत ज़रूरी होता है कि जब पक के तैयार हो जाती है फरवरी मार्च में जब ये, तो उस समय जो गेहूँ है उसके लिए एक तरह से सनशाइन एकदम खुला आसमान वाला जो है वो मौसम होना चाहिए। तो गेहूँ के लिए एक तो 50 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा है, गंगा वाला एरिया है, गंगा सतलज का एरिया है, तो इसका बड़े उत्पादक हैं। तो इस तरह से गेहूँ है। फिर तीसरा जो आता है इसी में है मिलेट्स की बात करेंगे।
मिलेट्स में जो है जिसको मोटा अनाज बोलते हैं, इसको मोटा अनाज के नाम से जाना जाता है। इसमें मेनली जो है तीन क्रॉप हैं, एक ज्वार है, एक बाजरा है और एक रागी है। तो तीनों ही एक तरह से इन, इस, इन जो है इनको एक तरह से माइक्रो जो न्यूट्रिएंट हैं यहाँ पर जो सूक्ष्म जो इनमें जो न्यूट्रिशन जो है वो इन इन क्रॉप में बहुत ज़्यादा होता है। हमारे देश में आजकल इनका उत्पादन या बहुत बड़ा है। ये जो है राग, जैसे इसमें एक एक को देखें हम लोग तीनों को मोटा अनाज के नाम से इनको जानते हैं। पहला है ज्वार। ज्वार एक इम्पोर्टेंट क्रॉप है हमारे देश की और तीसरी सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाली जो क्रॉप है चावल, गेहूं और तीसरी जो आती है वो ज्वार है। तो ज्वार के, के मामले में हमारा देश में जो है तीसरी फूड क्रॉप है और इसका जो सबसे बड़ा उत्पादक जो मेन जो एरिया है ज्वार का वो महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश जो है वो इसके बड़े उत्पादक हैं। तो ज्वार के मामले में महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश ये बड़े उत्पादक राज्य हैं। दूसरा जैसे बाजरा आता है, बाजरा जो है एक तरह से सैंडी सोइल जो एक बलुई मिट्टी होती है उसमें पैदा होने वाली जो है, और या सेलो जो ब्लैक सोइल है उसमें पैदा होने वाली क्रॉप है। और इसका सबसे बड़ा उत्पादक जो एरिया है वो है राजस्थान है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, गुजरात, महाराष्ट्र, ये जो एरिया है वो एक तरह से बाजरे का बड़ा उत्पादक राज्य है। तीसरा जो आता है मिलेट्स में जो मोटा अनाज है, तीसरा जो है आता है वो है रागी। रागी जो क्रॉप है वो एक तरह से रेड और ब्लैक सोइल वाला जो एरिया है, जहाँ पर लोमी, सेलो, ब्लैक इस जो वाली तरह की जो सोइल्स होती हैं उसमें ये पैदा होती है रागी। और इसका जो मेजर एरिया है वो कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड वाला जो एरिया है वहाँ पर ये पैदा होती हैं। तो तीनों ही क्रॉप हैं वो मोटे अनाज के नाम से जानी जाती हैं और तीनों एक तरह से शुष्क वाला जो शुष्क जो प्रदेश है उस वाला एरिया जो उसमें ज़्यादा पैदा होता है। तो तीनों का ही हमें याद रखना है कि ज्वार है वो साउथ इंडिया में स्पेशली महाराष्ट्र, कर्नाटक वाला एरिया है, जो बाजरा है वो एक तरह से राजस्थान, गुजरात और जो उत्तर प्रदेश वाला एरिया है वहाँ पर होता है। और तीसरा जो है रागी है वो कर्नाटका, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश वाला जो एरिया है वहाँ पर पैदा की जाती है। तो ये है मिलेट्स के नाम से है। इसके बाद जो आता है मेज, जो मेन जो क्रॉप है, चौथी जो मेज मेन क्रॉप है वो मेज के नाम से, यानी मक्का जिसको बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
मक्का है दोनों ही चीज़ों में काम में ली जाती है, एक तो खाने के काम में भी ली जाती है और एक चारे के रूप में जो अपने एनिमल्स हैं उनको चारे के रूप में भी मक्का का यूज किया जाता है। तो ये एक तरह से फूड और फॉडर दोनों में ही यूज की जाने वाली क्रॉप है। इसके लिए जो ये भी एक खरीफ की क्रॉप है, ये एक खरीफ की क्रॉप है और इसके लिए भी जो तापमान है वो नियर अबाउट 21 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड, 21 से जो 27 डिग्री का तापमान है वो इसके लिए एक आदर्श आइडियल कंडीशन होती है। तो मक्का जो है इसका जो सोइल है वो जनरली ओल्ड एलुवियल सोइल, जो एलुवियल सोइल है, ओल्ड एलुवियल सोइल है, उसमें ये मक्का बहुत अच्छी उत्पादन वहाँ पर होता है।
ये जनरली जो है खरीफ की क्रॉप है, लेकिन कई बार बिहार वाला एरिया है उसमें ये रबी के साथ में, क्योंकि तापमान थोड़ा सा बिहार में रबी के टाइम में जो तापमान है वो 21 टू 27 के आसपास रहता है, तो वहाँ पर एक तरह से रबी के टाइम में भी उसका उत्पादन लिया जाता है। ये एक तरह से आजकल जो मक्का है उसमें बहुत ही हाई वैरायटी वाले बीज जो हैं या फर्टिलाइज़र हैं उनके यूज़ से इसका प्रोडक्शन है आजकल बहुत ही बड़े लेवल पे होने लगा है। तो हमारे यहाँ क्योंकि इसका जो चारा है वो एनिमल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जो क्रॉप है वो उसके भी हम लोग देश में इसको यूज़ किया जाता है। इसके जो मेजर एरियाज हैं भारत में, जो इसके मेज के जो मेजर एरिया है, मक्का का जो उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा कर्नाटका में होता है। तो कर्नाटका है, मध्य प्रदेश है या उत्तर प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, ये जो एरिया है उसमें मक्का का बड़े लेवल पे उत्पादन किया जाता है। तो यहाँ पर एक चीज़ है, चारे और खाने फसल जो है दोनों में यूज़ किया जाता है। तापमान 21 से 27 डिग्री होना चाहिए। ये जो है क्रॉप एक खरीफ की क्रॉप है और इसका आजकल उत्पादन है हाई वैरायटी वाले बीजों का उत्पादन बढ़ गया है और हमारे देश में कर्नाटका जो है, मध्य प्रदेश, यूपी, इनमें इसका उत्पादन होता है।
हम्म।
इसके बाद आता है मेजर जो क्रॉप है उसमें आता है पल्सेस, जिसको हम दालें बोलते हैं।
पल्सेस।
दाल जो है हमारे देश में एक तरह से लार्जेस्ट प्रोडक्शन वाला जो कंट्री है उसमें नाम है हमारा, लेकिन इसका एक बड़ा कंज्यूमर भी है हम लोग। हमारे यहाँ पर एक तरह से नॉन वेज जो है वो बहुत कम यूज़ किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ प्रोटीन का जो मेन सोर्स है, जो हमारे यहाँ बड़ी संख्या में पॉपुलेशन है, उसमें जो प्रोटीन का जो सोर्स है वो एक तरह से पल्सेज या दाल होती है। तो दाल को हमारे देश में सबसे बड़ा उत्पादक और सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है। दाल जो है हमारे देश में जो है दाल कई तरह की हैं यहाँ पर, जैसे तुअर है, तुअर को जिसको अरहर की दाल बोलते हैं, या उड़द की जो होती है उड़द की दाल है, या मूंग की जो दाल होती है, मसूर की दाल होती है, या जो मटर होता है पीच उसकी दाल बनाते हैं, या ग्राम जो होता है चना है उसकी भी दाल यूज करते हैं। तो अलग-अलग जैसे आप डायग्राम में देख रहे होंगे, अरहर की दाल है, मूंग, उड़द और चना, इसकी अलग-अलग तरीके की दाल है वो हमारे यहाँ पर पैदा होती है। तो सबसे ज़्यादा जो है हम हमारे यहाँ पर जो से पहली हम ले तुअर, ये तुअर है, अरहर है, अरहर की दाल है वो एक तरह से खरीफ की क्रॉप है, खरीफ उड़द है ये खरीफ की क्रॉप है, मूंग है ये खरीफ की क्रॉप है, मसूर है। लेकिन मक्का और ग्राम यानी कि चना और जो मटर है वो एक तरह से रबी का क्रॉप है, वो सर्दी के दिनों में पैदा होता है, वो एक रबी की क्रॉप है। तो यहाँ पर हमारे देश में ये तुहर, उड़द, मूंग, मसूर और पीज एंड ग्राम ये मेन जो है दाल के क्रॉप हैं।
हम्म।
यहाँ पर देखिए जो ये जो क्रॉप हैं वो एक तरह से लेग्यूमिनस क्रॉप के नाम से जानी जाती हैं। कि लेग्यूमिनस क्यों बोलते हैं इनको, कि लेग्यूमिनस क्रॉप है, इनकी जो जड़ें होती हैं उसमें राइजोबियम जो है वो रहते हैं और ये जो एटमॉस्फेयर की जो नाइट्रोजन होती है उसको एक तरह से नाइट्रेट में बदल देते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो सोइल है वो एक तरह से फर्टाइल होती रहती है। तो क्रॉप रोटेशन जब भी हम लोग किसान अपनी सोइल में अगर थोड़ा सा भी फर्टिलिटी कम होती है तो उसमें एक जो फसल चक्कर के बीच में जो है एक बार है वो दालों का उत्पादन कर लेते हैं। तो दाल का उत्पादन होने से एक तरह से जो सोइल है वो थोड़ी फर्टाइल हो जाती है, तो दूसरी क्रॉप है वो बेहतर तरीके से पैदा होती है।
हम्म।
तो एक तरह से फसल चक्कर के रूप में भी दालों का होता है। और हमारे यहाँ देश में बहुत दालों का बहुत मांग है, क्योंकि प्रोटीन का एक बड़ा सोर्स जो है, जो भी नॉन वेज नहीं लेते हैं उनके लिए एक प्रोटीन का बहुत बड़ा सोर्स है वो दाल है। दालें हैं ये दोनों मैंने बताया कि खरीफ और रबी दोनों में आती हैं। कुछ जो है जैसे तुहर बताया, उड़द, मूंग, मसूर, ये जो है एक तरह से खरीफ की क्रॉप में आती हैं, जबकि जो पीच यानी जो मटर और जो ग्राम यानी कि चना जो है वो रबी की क्रॉप में आता है। इसका सबसे बड़े उत्पादक जो एरिया है उसमें जैसे दालों की बात करें तो मध्य प्रदेश हमारे देश में दालों के मामले में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। इसके बाद में जो है राजस्थान है, महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटका है, ये अदर जो स्टेट हैं वो इसके दूसरे बड़े उत्पादक स्टेट हैं। तो ये है दाल का उत्पादन है हमारे देश में।
हम्म।
इसके बाद आता है जो जो फूड तो क्रॉप है लेकिन जो ग्रेन नहीं है, नॉन ग्रेन वाली जो फूड क्रॉप है उसमें आता है शुगर केन, जिसको गन्ना बोलते हैं।
हम्म।
शुगर केन हमारे देश में जो है वर्ल्ड में जो हमारे यहाँ पर भारत है एक बड़ा लार्जेस्ट प्रोडक्शन वाला कंट्री है।
जी।
ब्राज़ील के बाद में ब्राज़ील वर्ल्ड में सबसे एक नंबर पर है, तो भारत है इसका दूसरा नंबर है। भारत बड़ा उत्पादन है। इसका जो गन्ना है, गन्ने का जो उत्पादन है ये एक तरह से ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्रॉप है ये, यानी कि ये ज़्यादातर उष्णकटिबंधीय जो एरिया है या उपोष्णकटिबंधीय जो एरिया है उसमें उत्पादन होता है। इसके लिए जो है ह्यूमिड क्लाइमेट बहुत थोड़ा सा पानी की ज़रूरत है वो थोड़ी ज़्यादा रहती है, और ह्यूमिड क्लाइमेट इसके लिए हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है तो वो इसके लिए बेहतर होता है। <clears throat> सॉरी, टेम्परेचर है यहाँ पर इसके लिए 21 से 27 डिग्री है, वो आइडियल कंडीशन होती है शुगर केन के लिए। और जो रेनफॉल है एक साल का जो एनुअल रेनफॉल है वो 75 सेंटीमीटर से नियर अबाउट 100 सेंटीमीटर के आसपास जो इसके बीच का जो है वो इसके लिए आवश्यक होती है। हमारे देश में जो है इस क्रॉप का जो है बहुत सी चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कि शुगर है, चीनी हमारा जो सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा जो हम यूज में लेते हैं शुगर, वो गन्ने से ही बनाई जाती है।
हम्म।
गुड़ है जिसको जगरी भी बोलते हैं, गुड़ पैदा गुड़ जो है उसका उत्पादन किया जाता है। खांड सारी है या मोलेसेज हैं वो एक तरह से गुड़ या इस गन्ने से ही तैयार किया जाता है। यहाँ एक चीज़ और है कि इसका जो उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा जो है उत्तर प्रदेश करता है। भारत में सबसे ज़्यादा जो उत्पादन शुगर केन का है वो उत्तर प्रदेश करता है, और दूसरा जो नंबर है वो महाराष्ट्र का है।
जी।
लेकिन थोड़ी सी चीज़ यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर जो है ये सिंचाई के माध्यम से किया जाता है, जबकि महाराष्ट्र में भी सिंचाई होती है, लेकिन वहाँ की जो थोड़ी क्लाइमेट है थोड़ी मॉइस्चर वाली है और हॉट क्लाइमेट है, तो ज़्यादा मीठा जो गन्ना है, ज़्यादा मीठा जो गन्ना है वो महाराष्ट्र में होता है। यानी कि जो सुक्रोज क्या है या जो एक तरह से तो परसेंटेज है, जो गन्ने में जो शुगर का जो एक तरह से परसेंटेज है वो महाराष्ट्र में थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो एक तरह से यहाँ पर जो उत्पादक क्षेत्र हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और बिहार एंड पंजाब एंड हरियाणा। तो ये जो है इसके मेजर एक तरह से बड़े उत्पादक स्टेट हैं। तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, पंजाब एंड हरियाणा। पंजाब हरियाणा में भी आजकल जो नहर है, नहरों की सिंचाई की वजह से बड़े लेवल पे इसका उत्पादन किया जा रहा है। तो ये एक तरह से जो है इससे जो अदर जो चीज़ें बनती हैं तो इसका एक तरह से बड़ी मांग यहाँ पर देश में रहती है। हमारे देश में बहुत बड़ी मांग है क्योंकि हमारा देश एक बड़ा उत्पादक के साथ साथ एक बड़ा कंज्यूमर भी हमारे यहाँ है, क्योंकि बड़ी बड़ी संख्या में पॉपुलेशन यहाँ पर है। तो इसका उत्पादन बड़े लेवल पे होने के बाद भी कई बार हम लोग कई बार शॉर्टेज की वजह से बाहर से आयात भी चीनी का करते हैं, लेकिन जनरली जो है हमारे यहाँ गन्ना बड़ी मात्रा में क्वांटिटी में पैदा किया जाता है। इसके बाद जो क्रॉप आती है वो उसमें आता है ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स हैं जिससे हम लोगों को एक तरह से खाने का जो तेल है वो इनसे निकाला जाता है, या जो अदर यूज के जो तेल हैं वो यहाँ पर इनसे हम लोगों को मिलते हैं। तो वर्ल्ड के अंदर जो है चाइना के बाद में जो है सेकंड लार्जेस्ट जो प्रोडक्शन है ऑयल सीड्स का वो भारत में होता है। तो चाइना के बाद में सेकंड नंबर। देखिए दो तीन चीज़ें ये बार बार कई बार आता रहता है आप लोगों के कि चावल का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है, तो चावल का सबसे चाइना, सेकंड नंबर भारत का है। ऐसे ही जो गेहूँ का आया, गेहूँ का एक चाइना के बाद में भारत में सेकंड लार्जेस्ट प्रोडक्शन है। ऐसे ही जैसे ऑयल सीड्स हैं तो ऑयल सीड्स में भी जो सबसे सेकंड जो लार्जेस्ट प्रोडक्शन है वो इंडिया में होता है। तो इन यहाँ पर देखिए ऑयल सीड जैसे हमने दाल देखी, दालों के अंदर डिफरेंट अलग अलग तरीके की दाल हम यूज करते हैं। वैसे ही ऑयल सीड में बहुत सारे अलग अलग तरीके की जो फसल हैं, अलग अलग तरीके की जो क्रॉप हैं वो यहाँ पर पैदा की जाती हैं। ऑयल
सर यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि पाँच मिनट का समय और शेष है हमारे इस सत्र के लिए सर।
जी जी।
जी।
तो यहाँ पर देखिए हमारे देश का जो 12 परसेंट जो एरिया है उसमें ऑयल सीड्स जो है वो पैदावार यहाँ पर की जाती है। इसमें अलग अलग जो ग्राउंड नट है, जो मूंगफली है या मस्टर्ड है, सरसों है, कोकोनट है, सीसम है जिसको तिल बोलते हैं, सोयाबीन है, कास्टर सीड्स है जिसको अरंडी बोलते हैं, कॉटन जो है उसका सीड्स है, लिशीड है या सनफ्लावर है, ये जो है यहाँ पर मेन जो है ऑयल सीड्स हैं।
हम्म हम्म।
और इनमें दोनों ही होती हैं, खरीफ की क्रॉप भी है और रबी की क्रॉप भी है।
हम्म।
तो जो रबी की क्रॉप है उसमें जनरली मस्टर्ड है या फिर सनफ्लावर है, लाइन सीड है, ये एक तरह से रबी की क्रॉप है। बाकी ground nut, coconut, sesame, soybean, ये सारे के सारे जो हैं वो खरीफ की क्रॉप हैं।
यहाँ जो है इनका यूज जो है बड़े लेवल पे जो मस्टर्ड है, मस्टर्ड का सबसे बड़ा उत्पादक जैसे राजस्थान है, ऐसे ही जो ग्राउंड नट है उसका सबसे बड़ा उत्पादक है वो गुजरात है।
हम्म।
तो हमारे देश में जो इसका उत्पादन है अलग-अलग जो है स्टेट में होता है। ग्राउंड नट में गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु में होता है। ऐसे ही जो मस्टर्ड है, गेहूं का मस्टर्ड जो सरसों है उसका उत्पादन है वो राजस्थान है, हरियाणा है, यूपी है या मध्य प्रदेश है, वो बड़े उत्पादक वाले एरिया हैं। ग्राउंड नट इसका जो ऑयल है उनका खाने के साथ साथ में अदर चीज़ों जैसे साबुन बनाने में है या कॉस्मेटिक जो यूज है, ऑइंटमेंट है, उनमें भी इनका जो ऑयल है उसको यूज किया जाता है। तो ये हैं ऑयल सीड्स। इसके बाद आती है चाय। चाय जो हमारे एक प्लांटेशन Agriculture है, जैसे हमने पहले पढ़ा था टाइप्स ऑफ Agriculture में उसमें प्लांटेशन पढ़े थे, तो प्लांटेशन Agriculture में चाय का नाम भी है। चाय हम ज़्यादातर ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल यानी कि उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय एरिया है उसमें पैदा होने वाली जो एक क्रॉप है हमारे देश में जो है इसके लिए इसके लिए जो क्लाइमेटिक कंडीशन होती है कि इसको जो बारिश है वो जनरली हल्की जो फुहार टाइप में जैसे बहुत ज़्यादा बारिश होती है उस एरिया में बड़े लेवल पर उत्पादन होता है।
हम्म।
साथ ही इसके जो जड़ों में है वो पानी नहीं होना चाहिए, ये एक तरह से फर्टाइल सोइल के साथ साथ वेल ड्रेन्ड सोइल में, यानी कि पानी इनकी जड़ों में नहीं भरना चाहिए। तो ये एक इम्पोर्टेंट ये एक कंडीशन रहती है। ये एक तरह से चाय है वो हमारे देश के अंदर जो है असम है सबसे बड़ा उत्पादक वाला एरिया है, असम है। इसके अलावा जो है बंगाल है, वेस्ट बंगाल है, या जो साउथ में जो नीलगिरी माउंटेन वाला तमिलनाडु कर्नाटका का जो एरिया है, या ऊपर की तरफ जो नॉर्दर्न साइड में जो है हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, वहाँ पर भी चाय का उत्पादन किया जाता है। इसके लास्ट जो है कॉफ़ी है। कॉफ़ी जो है हमारे देश में जैसे जनरली कॉफ़ी का जो उत्पादन है, कॉफ़ी का जो उत्पादन है वो कर्नाटका, के फॉर कर्नाटका कर, और के फॉर कॉफ़ी, कॉफ़ी का उत्पादन कर्नाटका सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्रोडक्शन वाला स्टेट है हमारे देश में। और यहाँ पर जो है अच्छी क्वालिटी के, गुड क्वालिटी की जो कॉफ़ी है वो हमारे देश में पैदा की जाती है और वो है अरेबिका। इसकी जो वैरायटी है वो अरेबिका है। तो अरेबिका जो वैरायटी की जो कॉफ़ी है वो यमन जो देश है वहाँ से हमारे देश में लाई गई थी। और यहाँ पर हमारे देश में जो है साउथ का जो एरिया है, जैसे बाबा बुदन की माउंटेन है या नीलगिरी की जो माउंटेन है, जो कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु वाला जो एरिया है, वहाँ पर एक तरह से कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। तो कॉफ़ी एक तरह से अच्छी क्वालिटी की हमारे देश में होती है।
हम्म।
कर्नाटका हमारे देश में सबसे बड़ा उत्पादक है। इसके अलावा केरला, तमिलनाडु, नीलगिरी माउंटेन और बाबा बुदन जो माउंटेन है वहाँ पर इसका उत्पादन किया जाता है। अरेबिका जो किस्म है इसकी वो बहुत बेहतर अच्छी क्वालिटी की, वर्ल्ड में जो अच्छी क्वालिटी होती है उसकी आ, मानी जाती है।
जी।
जी।
सर ये तो बात हुई हमारी जो प्रमुख फसलें हैं उसकी, जिसमें हम कई जगह बहुत अच्छा हम प्रोडक्शन भी कर रहे हैं, लेकिन ऐसे में तब भी हमारा जो निर्यात का हिस्सा है वो कम है सर, क्यों सर, किस वजह से?
जी हाँ, देखिए हमारा देश में बहुत सी जो क्रॉप है उनका बड़ा, जैसे हमने देखा कि बहुत सी जो चावल है या गेहूँ है या उसमें सेकंड मोस्ट जो लार्जेस्ट प्रोडक्शन वाला जो कंट्री है उसमें नाम है, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ देश में एक तरह से एक इनमें कई कई बार हम बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करते या कई चीज़ों का तो हम लोग इम्पोर्ट, जैसे खाद्य तेल है उनका हम इम्पोर्ट करना पड़ता है।
हम्म।
इसका सबसे बड़ा जो कारण है कि हमारे देश में उत्पादन तो है बहुत, उत्पादन तो बहुत हो रहा है, लेकिन पॉपुलेशन जो है हमारे देश में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से जो है इसका बहुत बड़ा भाग है वो यहीं पर यूज कर लिया जाता है। तो हमारे देश में इसका उत्पादन होने के साथ साथ यहीं पर एक तरह से कंज्यूमर भी हैं, तो बड़ी संख्या में पॉपुलेशन होने से हमारे यहाँ पर चावल है, गेहूँ है या ऑयल सीड्स हैं, उनसे जो ऑयल निकलता है या जैसे चाय वगैरह हैं, तो इनका उत्पादन होता है तो लेकिन उनका यूज़ यहीं पर हो जाता है, जिसकी वजह से इसका बहुत ज़्यादा कमर्शियल जो यूज़ है या जो बाहर जो निर्यात किया जाता है वो नहीं हो पाता है।
हम्म। जी, तो ये तो इसकी बात की प्रमुख वजह रही और समय हमें अनुमति नहीं दे रहा है हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं, इसे हमें यहीं पर समाप्त करना होगा।
जी।
लेकिन जाने से पहले हम बीरबल सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से ये पूरा पाठ हमारे सभी देखने वालों तक पहुंचाया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर हम अपने सभी देखने वालों से कहेंगे कि अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आप हमें ज़रूर बताएं। जितने भी माध्यम है वो स्क्रॉल के रूप में हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहे हैं। और हम आपको ये भी बता दें कि एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव Interaction के साथ हाजिर होंगे जो कि मैथ्स के टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है और हमारा टॉपिक रहेगा pair of linear equations in two variables part second. तो आप उस कार्यक्रम का भी हिस्सा बने। अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दे अनुमति। नमस्कार।